तो भगवान मेरा भाग्या उसके हाथ में हाथ देने में भी बरा भाग्या है हाथ में ने किसको दिया है जिसको हाथ दिया है उसका इमिने साथ इसमें मेरा भाग्या है अंदर सुख्यम अंदर की इस्थिती जो है न भागयवान की वो बनी हुई हो मैंने हाथ बगवान तेरे को दिया है मेरी डोरी तेरे हाथ ये पक्का हो ते न राद पक्का हो तो जिसको ये पक्का है मेरा हाथ बाबा को दिया वा है तो हमको एक वारी किसने का तुम क्या क्या पुर्षाद नहीं करते हैं, तो हाथ में हाथ में लाके चल के, भगवान के हाथ में मेरा हाथ है, मुझे क्या पुर्षाद करना है, जहां चलाए, जैसे चलाए, जिदर ले जाये, हाथ उसको दिया हुए, जैसे मुझे ले जाये, तो वो तो मालिक है, तो मुझे फो फिर अ लिटनिक बड़ दूंप और सुसराने चाहिताओं हुप मेरा तर पकरने उसरे का मेरी लाइफ मे यह वा है मैंने कई बार मेरे दचाइससी माया आई हैो ऐसी बाते हो यह तो टो मैंडर से यह घ्या भग्वा आ छोडी दूंद मेरा ठीक होंगा तो यह फॉर्चुनेट की निशानी उमंगुच्सा हाथ में हाथ देना तो कितना बाबा ने उमंगुच्सा कितना बड़ेगा या कायम रहता है जब यह फील करते मैं बहुत-बहुत भागिशाली हुआ जो भी परिस्थिती है उसमें मेरा भाग्य की फिलिंग होगी तो मंगुच्सा होता है होगा ना तो उसके लिए पद्मा पदम भाग्यवान की फिलिंग भावा ने कहां सौ भाग्यवान हो या पद्मा पदम बुला ना एक्शली भाग्य मतलब क्या है जो मुझे मिला है उसको हम भाग्य कहेंगे ना क्या मिला और कितना मिला वह भाग्या को मेजर किया जाता है तो फॉर्स्ट फॉल हमें क्या मिला ज्यान मिला ग्यान से समझ मिली maturity maturity से क्या-क्या मिला अच्छा खासा position है और उसका बहुत गुसे वाला है immature है मतलब बहुत तो उसकी position या business भी डाउन हो सकता है मिली हुई चीज prosperous चीजे वो डाउन हो जाता है क्योंकि maturity नहीं थी चीजे थी लेकिन maturity में तो अगर समझदार होगा तो क्या-क्या मिलेगा क्या-क्या मिलेगा relationships best faith best दूसरों का मेरे पर faith हो जाए और blessings ये तीन चीज मिलेगी ना समझदार होने से तो भाग्य मिला मतलब मुझे ज्ञान मिला क्यूं मैं भाग्यवान समझते हैं अपने आपको की maturity मिली और दूसरा भाग्य मिला तो दूसरा है भगवान मिला बाबा मेरे साथ की अनुगूती होई न तो एक तो समझ मिली इसले मैं भाग्यवान और दूसरा भगवान मिला अर्थात हर जगह, हर समय, भगवान मिला तो बाबा ने कितना क्लियर लिका, विजय होगी ही, भगवान है और विजय नहों यह हो नहीं सकता, तो अगर जीवन में या इन दोनों में से एक भी है ना, तो भी बहुत भाग्यवान है, कि जितने भी even high ranks होया है जीवन में, तो वो क्या कहते थे, कि बहुत honest थे, बहुत obedient थे, उसलिए बड़ों ने उसको उठा लिया, कितना simple था joint secretary, और आज वो advisor to PA में एक भाई हमारा, बहुत अच्छा contact, और बहुत honest, बहुत obedient, यह main qualities थे, तो advisor to PM, अब PM office में, वो तो rank ही नहीं कोई, मतलब cabinet के भी आगे का rank है, तो even समझ से कितना बड़ा भाग्य मिल जाता है, समझ और भगवान हो तो भाग्य होगा, भाग्य होगा, उनका इतना फर्रक है उनका समझदार है तो थोड़े समय के लिए भाग्य मिल गया और हम समझदार है तो और यह दोनों हैं तो हमेशा का भाग्य है तो इसलिए आज का जैसे दादी ने बताया कि यह फील करना मैं ट्रूली पदमा पदम भाग्यवान आत्मा हूं यह मतलब बिंदू की फीलिंग में देखते हो यह प्रैक्टिस हो अपने आपको बिंदू समझते हैं मैं बिंदू पदमा पदम भाग्यवान आत्मा हूं फिल कर सकते हैं पदमा पदम भाग्यवान भाग्यवान तो हम बहुत समझते हैं दुनिया में भी समझते हैं बड़ा भाग्यवान है कभी-कभी कोई अच्छा वेखती हमारे contact में आजाता है या हमारा हमारी बहन है हमारे परिवार में कोई बच्चा अच्छा निकल जाते है कहते है रियली मैं तो फॉर्थ फॉर्चुनेट समझता हूँ मेरे घर में ऐसा बच्चा है तो मैं पदमा पदम भाग्यवान आत्मा ह के हाथ में देखो दादी कितना क्लिरली मैं कुछ नहीं पुर्शारत करती है हाथ में हाथ की फीलिंग है आज कर सकते हैं बहुत कमफर्टेबल फीलिंग होगी हाथ में हाथ की मोर देन 10 टाइम्स और बियॉंड 2 पीम मतलब थोड़ा हम डूरेशन रखेंगे न तो थोड़ का अलर्टनेस रहेगी पूरे दिन भी बहुत बड़ा पिरड हो जाते हैं इसले थोड़ा डूरेशन रखना है तो बहुत बार पूरे दिन में इस तरह फील करना है बाभा के हाथ में मेरा हाथ है बहुत पावर्फुल फीलिंग नैचरल है ना उसमें तो यह बाभा की यह feel करते जाएं एक है साथ है एक नशे की भी feeling होती है हाथ में हाथ देते हैं तो यह feel कर सकते हैं यह पुर्शारत करना है कितने भाग्यवान है अगवान पढ़ाते हैं अजब नशा है गजब खुशी बेहद हर शाते हैं अजब नशा है गजब खुशी बेहद हर शाते हैं अगम अगोचर कहते जिसे हम सामने पाते हैं